बिग बॉस OTT सीजन 2 में होने वाला है फैमिली भी हर कंटेस्टन के घर से कोई ना कोई फैमिली मेंबर जरूर आएगा लेकिन हर किसी की निगाहे जो है वो इस बात पर टिकी हुई है कि एलविश यादब के घर से कौन आएगा आपको बता दे एक ट्वीट का फिवारल हो रहा है जिसमें सारे इंफरमेशन है कि किस कंटेस्टन के घर से कौन सा फैमिली मेंबर आने वाला है बात करें सभी की मम्मियों की तो भाई बात ये आ रही है सामने कि मनीश और रानी को छोड़कर सभी कंटेस्टन की मम्मिया इस बार आपको फैमिली वीक में नजर आ सकती है ऐसा पहले बिग बॉस 16 में भी हुआ था जब फैमिली मेंबर बुलाए गए थे शो के बीच में और उनसे शो के बारे में राय ली गई थी लेकिन अब ऐसा पहली बार हो रहा है कि आधिक इंटेस्टन के घरवाले आएंगे और कुछ लोगों के नहीं आएंगे जिनके नहीं आएंगे अगर मैं नाम बताओं आपको तो खबरे आ रही है कि पूजा भट, जाध हदीद, एलविश यादव और आशिका भाटिया के घर से कोई भी नहीं आने वाला है दरसल इस बात के पीछे अब दो कारण है पूजा भट और जाध हदीद, क्योंकि उनके फैमिली मेंबर्स का फियर लग रहते हैं और महेश भट शो में नहीं आ सकते तो उनकी तरफ से फैम यानि कि उनके फैन्स के मेसेजज आएंगे लेकिन एलविश यादव और आशिका भाटिया के घर से ना तो कोई फैमिली मेंबर आएगा और ना ही कोई फैन्स की तरफ से मेसेज अब भला वो क्यूँ? कुछ घरवाले ऐसे हैं जो शो में शुरुवात से वने हुए हैं अगर ऐसे में उनके घरवालों को ना बुलाया जाए तो ये तो गलत बात होगी बात करे अभिशेक मलहान की तो भई अभिशेक मलहान के घर से उनके भाई या उनकी ममी में से कोई ना कोई नजर आ सकता है महीं बात करें मनीशा रानी की तो मनीशा रानी के घर से उनकी मम्मी नहीं बलकि उनकी बहन आने वाली है आपको बता दे सभी घरवाले अपने फैमली से मिलने के लिए तो काफि बेकर आ रहे हैं भाई इतना वक्त हो गया है बिक बॉस के घर में लेकिन एविश यादव जो हाल ही में काफी होम सिक फील कर रहे थे उनके लिए मेकर्ज नहीं ये फैसला लिया है फैंस जो हैं कहीं न कहीं थोड़ी से नराज है क्योंकि एविश यादव को अपने घर की आद आ रही थी इन फैक्ट जिस तरह के हाथ से उनके साथ घर में हुए जैसा कि साबुन का पानी उनको पिला देना, रोटी खाने से उनने मना कर देना, उनकी मम्मी का रियाक्शन सामने आया था और आप उनकी मम्मी को फैमली वीक में मिलने भी नहीं दिया जाएगा, तो वैल विश यादव के लिए थोड़ा सा बुरा तो लग रहा है फिलाल दोस्तों, फैमली वीक से अलग कुछ बात करें, तो भई घर में इस बार हुए है, डबल एविक्शन और शौकिंग नाम सामने आये है आप देखना ये है कि उन खबरों में कितनी सच्चाई है और फैमली वीक के इस ट्वीट अपडेट पर भी क्या है सच्चाई, ये जानना काफ़ इंट्रस्टिंग होगा वीकेंड के बार का एक एपिसोड आज चुका है, आज यानि कि संडे के एपिसोड में आप क्या होने वाला है, ये देखना काफ़ इंट्रस्टिंग होगा फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, इस बारे में आपका क्या कहना है, कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईए, साथ ही अलविश यादव का गेम आपको कैसा लग रहा है, कॉमेंट सेक्षन में मेंचन करना बिल्कुल न भूले पॉलिवड से जोड़ी खबरों के लिए देखते रहें फिल्मी बीट और बिग बॉस से जोड़ी हर अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे है तो हमारे चैनल को जरूर फॉलो करें